गाइस, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Samsung Galaxy A04s के फ़ोन में data usage, real time network speed आप लोग अपने स्टेटस बार में कैसे शो करेंगे, जहां पे आप लोग देख सकते हैं आपने कितना एमबी यूज़ किया है और इंटरनेट स्पीड क्या आ रही है, सब कुछ आप लोग देख सकते हैं। उसके लिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन में जाएंगे, अगर सेटिंग में ये फीचर नहीं मिलेगा, इसलिए आप लोगों को अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। अब ऊपर आप लोगों को सर्च बार मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सर्च करना है इंटरनेट स्पीड मीटर, और यही सर्च करने के बाद ये एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा। आपको इसको डाउनलोड करना होगा, लेकिन ध्यान रहे डाउनलोड करने से पहले वीडियो को लाइक करना है और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा Samsung Galaxy A04s data usage, इतना आप लोग ज़रूर लिख दीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। अब इसको अपने फ़ोन में डाउनलोड करके ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पे आपको लिस्ट वाइज दिखा रहा है कितना भी आपने किस तारीख को यूज़ किया है। हमें लिस्ट वाइज नहीं शो करना है, हमें अपने स्टेटस बार में शो करना है। तो उसके लिए आप लोगों को राइट साइड ऊपर की तरफ थ्री डॉट देखने को मिलता है, थ्री डॉट पे आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलेंगे, स्टॉप एंड एग्जिट का, रीसेट स्टेटस का और सबसे पहला ऑप्शन प्रेफरेंस का। आप लोगों को प्रेफरेंस के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। प्रेफरेंस के ऑप्शन पे जैसे आप लोग क्लिक कर देते हैं, फाइनली आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। एक ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा शो अप डाउन स्पीड का। ये ऑप्शन जहाँ कहीं भी आपके फ़ोन में मिले उस पर आप लोग क्लिक करके इस तरीके से ट्रिक लगा दीजिए। अब यहाँ पे आपको इस एप्लीकेशन के अंदर कुछ भी नहीं करना है। फाइनली हम इस एप्लीकेशन को कट करके बैक आ जाते हैं और आपको दिखाते हैं किस तरीके से स्टेटस बार में अभी डाटा यूजेज दिखाई देगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं रियल टाइम नेटवर्क स्पीड के साथ साथ रियल टाइम नेटवर्क स्पीड और daily data usage, WiFi usage सब कुछ आपको इस एप्लीकेशन के माध्यम से शो होता है। आप जब भी चाहिए अपने स्टेटस बार को स्लाइड करिए, वहाँ पे आप डेली डाटा यूजेज देख पाएंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।